नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Bhadra IAS Academy में। आज का डेट है 9th of July 2022 and daily के current affairs के हमारे sources as usual Assam Tribune and different other national dailies होने वाला है, जिसका पीडीएफ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन सेशन में जरूर से लगा दिया जाएगा, आप वहां से डाउनलोड भी कर सकते हैं। अगर आपको Admissions लेना है Bhadra IAS Academy में तो आप इन नंबर्स पे कॉन्टैक्ट कीजिए या फिर for more information you can log on to our website W W W dot Bhadra IAS Academy dot in as well. चलिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहला न्यूज देख लेते हैं, Assam Tribune से लिया गया है regarding Assam floods. Editorial page आप खोलिएगा ना तो वहां पे आपको दिखेगा असम फ्लड्स के बारे में बोला गया, हेडिंग दिया गया था अ प्रॉब्लम बियॉन्ड सोल्यूशन। ये एक ऐसा प्रॉब्लम है जिसका सोल्यूशन एज सच अगर देख लीजिएगा, भले ही देखो इतने सालों से फ्लड आया जा रहा है, राइट, तो क्या आज तक सोल्यूशन नहीं निकला हुआ क्या? कुछ तो ऐसा कंस्ट्रेंट है ना जिसके कारण सोल्यूशन प्रॉपरली नहीं निकल पा रहा है। उन सब चीजों के बारे में आज चर्चा करेंगे, बट उनसे पहले पहले तो ये मैप देख लीजिए, असम का मैप है, राइट। देखो ये रेड वाला जोन जो है ना, this is that zone जहां पर फ्लड का इंटेंसिटी जो है काफी ज्यादा हाई है according to the flood map of Assam. यह जो मैप देख रहे हो आप, ये फ्लड मैप है जो क्या दर्शा रहा है दैट कौन कौन से ऐसे रीजन है जहां पर बहुत हाई रिस्क ऑफ फ्लड है, कौन कौन से ऐसे रीजन है जहां पर हाई रिस्क ऑफ फ्लड है, मॉडरेट रिस्क, लो रिस्क और वेरी लो रिस्क। देख रहे हो, भले ही आपको उतना प्रॉपर क्लासिफिकेशन नहीं देख रहा होगा तो आप एक काम करो, इसको वीडियो को पॉज करके आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो वीडियो का, ठीक है। इससे आप क्या होगा ना दैट आपको दिख जाएगा दैट हाँ कौन कौन से ऐसे रीजन है which are more prone, which are the regions which are less prone, right. Now बोला जा रहा है that around out of 36 district 32 districts are आपका जाकर you know flood prone, right. Almost देखो कार्बी एंगलोंग और नॉर्थ काशार डिस्ट्रिक्ट अगर देख रहे हो, यहाँ पे थोड़ा सा कम इंटेंसिटी है, है ना, कार्बी एंगलोंग भी इधर, बट ऑलमोस्ट जितने सारे और आप रीजन्स देख रहे हो सब जगह फ्लड भरा हुआ है। और एक चीज आप पैटर्न जरूर देख रहे होगे, देखो ये है ब्रह्मपुत्र, राइट, देख रहे हो ये वाला ब्रह्मपुत्र है। अच्छा, अब ब्रह्मपुत्र के आजू बाजू वाले रीजन्स में देखोगे फ्लड का इंटेंसिटी ज्यादा है, मतलब क्या हम बोल सकते हैं दैट ब्रह्मपुत्र एक मेजर सोर्स है फ्लड का, फ्लड रीजन्स का? एब्सोल्युटली। यही नहीं, around 55 lakh people in and around 112 revenue circles और 4941 विलेज इंपैक्ट हुए हैं फ्लड से इस बार। यही नहीं, इंपैक्ट अगर देख लीजिएगा, फ्लड अगर आता है तो फ्लड तो आता ही है, बट अपने साथ और भी डिजास्टर्स लाता है, जैसे जैसे लैंडस्लाइड्स, इरोजन्स, ये सब भी अगर आप न्यूज पढ़ रहे होंगे तो क्लियरली दिख रहा होगा दैट हाँ लैंडस्लाइड, इरोजन, ये तो नहीं और नहीं। मैं इनफैक्ट मैंने कल भी एक आर्टिकल डिस्कस किया था जहां पर मैंने बोला था दैट जब फ्लड चले जा रहा है ना तो उसके बाद हमें वाटर बॉर्न डिजीजेस देखने को मिल रहे हैं, राइट। तो देखो अगेन एक आर्टिकल में सब कुछ कंपाइल करना कभी मुश्किल भी हो जाता है, तो मेक श्योर that आप हर रोज जो है ना इसका वैल्यू एडिशन करते रहो अपने नोट्स में, that will fetch you better marks of course. ना सवाल ये भी होता है that permanent solution क्यों नहीं निकल पा रहा है भाई यहाँ के फ्लड का, क्योंकि इसके लिए आपको जियोलॉजी देखना पड़ेगा हमारे असम का, राइट। देखो यह है असम, दिख रहा है ये क्लियरली असम है ना। अब एक चीज इसमें गौर जरूर करना आप, असम के नॉर्दर्न पार्ट में क्या है, ये वाला रीजन्स हिमालयाज, राइट। इधर देखना, इधर भी, इधर भी ऑलमोस्ट हिमालयाज का ही पार्ट्स है, जहां पे पटकाई बूम, मणिपुर हिल्स, लुशाई हिल्स, ये सब हमें देखने को मिलते हैं। नीचे में ये वाला पार्ट देखो, ये वाला मेघालय प्लेट्यू है, तो ऊपर देखो यहां पर हो गया माउंटेन, इधर हो गया माउंटेन, इधर हो गया प्लेट्यू। अब पानी अगर जाएगा तो किधर जाएगा भाई, इधर ही ना, यहां से भी तो इधर ही फ्लो कर रहा है, ऊपर से भी नीचे ही फ्लो करेगा, इधर से भी अगर फ्लो करना होगा तो इधर ही फ्लो करेगा, राइट। तो क्योंकि ये प्लेन रीजन्स में आ जा रहा है ना, इसीलिए भी this is the reason, this is the biggest reason जिसके कारण हम यहां पर फ्लड्स देखने को मिल रहा है। मोर ओवर, मोर ओवर अगर आप ये यहां से ब्रह्मपुत्रा बना दो, देखो ये है ब्रह्मपुत्रा, है ना, तो ब्रह्मपुत्रा के ऊपर से भी तो बहुत सारे छोटे मोटे रिवर्स ऐड हो रहे हैं ना ब्रह्मपुत्रा में, और साउथ से भी, तो ऊपर से भी अराउंड 57 ट्रिब्यूटरीज ऐड होते हैं, नीचे से that is left bank tributary भी अगर देख लीजिएगा 33 ट्रिब्यूटरीज है, ठीक है। तो इतने सारे ट्रिब्यूटरीज में भी पानी का लेवल बढ़ जाता है भाई, समझ रहे हो। ये भी बहुत बड़ा रीजन है जिसके कारण हर साल हमें ऐसा फ्लड्स देखने को मिलता है। यही नहीं, मॉनसून रिजीम तो है ही, देखो मॉनसून के समय तो पानी होता ही है, बट प्री मॉनसून रेनफॉल भी असम में अगर देख लीजिएगा बहुत ज्यादा होता है। असम में ही क्यों पकड़ू मैं, त्रिपुरा में भी आप देख लो, राइट, उसके बाद मिजोरम, मणिपुर, ये सब रीजन्स में भी देख लो प्री मॉनसून रेनफॉल अब मेघालय में बहुत ज्यादा होता है, ठीक है। मतलब मानसून आने के पहले वाले फेज वाला रेनफॉल, उसको प्री मानसून कहा जाता है, ठीक है। तो क्योंकि इतना ज्यादा हेवी रेन होता है ना, तो इसीलिए भी मतलब इस चीज को रोकना, फ्लड को रोकना बहुत ज्यादा इस रीजन में मुश्किल हो जाता है। नेक्स्ट जो बहुत बड़ा रीजन है दोस्तों, वो आपको समझना पड़ेगा। देखो एक तो रेन होता है, रेन होने के कारण इरोजन होगा, है ना, डिफरेंट इरो, अब इरोजन क्या होगा, वो सेडिमेंट जो होंगे वो सेडिमेंट्स डिपॉजिट कहां पर होंगे, अगेन रिवर चैनल में ही तो, है ना। तो सोचो, ये सोचो, ये वाला सोचो, ऊपर का एक व्यू मैं दिखा रहा हूं, ये सोचो लैंड एरिया है, राइट, और ये एक रिवर आपको दिख रहा है, दिख रहा है ये वाला एक, है ना। अब इसी रिवर को मैं क्रॉस सेक्शन ए और बी, इसको क्रॉस सेक्शन कर दिया, ठीक है। तो देखो ए बी क्रॉस सेक्शन, तो रिवर के इस वाले फेज को क्या कहते हैं, रिवर बैंक्स, है ना, और रिवर के इस नीचे वाले पोर्शन को क्या हम लोग कहते हैं, रिवर बेड, है ना। तो अब देखो ये जो इतनी ज्यादा बारिश जो हो रही है ना, जिसके कारण इरोजन हो रहा है, तो वो इरोजिव जो सेडिमेंट्स हैं वो अल्टीमेटली रिवर बेड में डिपॉजिट हो रहा है। यहां पे देख रहे हो ये वाला बेड में डिपॉजिट होते जा रहा है, होते जा रहा है। अब ये तो पहले शैलो था, पहले तो डीप था, बट अभी इतना ज्यादा डिपॉजिट हो होकर हो होकर ये शैलो बन गया। मतलब सोचो ये इतना लेवल ऊपर आ गया, मान लो आप, ठीक है।
अब इतना लेवल अगर ऊपर आएगा तो पानी का लेवल जाएगा तो कहां जाएगा भाई, ये तो ओवरफ्लो होगा ही ना बाहर में। इसी के कारण ही तो बहुत ज्यादा हमें फ्लड्स भी देखने को मिलते हैं, ठीक है, ये भी एक रीजन हो गया। और दूसरा है सिस्मिक एक्टिविटी। ये एक रीजन है जो क्या हाईली सिस्मिक प्रोन जोन में आता है, आपको नॉर्थ ईस्ट पता होना चाहिए आपको, जोन फाइव में आता है इनफैक्ट, राइट। तो जोन फाइव में जब आता है तो यहां पे कभी भी अगर सिस्मिक एक्टिविटी कुछ भी हुई तो उसमें भी हमें देखने को मिलता है दैट ये जो बेड्स है ना, रिवर बेड्स, ये ऊपर आ जाती है बहुत समय, ठीक है। जिस अब रिवर बेड्स अगर ऊपर आया तो आपको तो पता ही है दैट क्या होता है, कैसे आपको रिवर को आउटफ्लो होता है, ठीक है। तो ये कुछ कुछ ऐसे रीजंस है जिसके कारण फ्लड्स को नॉर्थ ईस्ट में रोकना बहुत ही ज्यादा, आसाम में स्पेसिफिकली रोकना थोड़ा ज्यादा मुश्किल हो जाता है, ठीक है, समझ गए। चलो अब आगे बढ़ते हैं। सैंडफिश के बारे में न्यूज में था। नाउ साउथ अफ्रीका का सैंडफिश बोला जा रहा है it is on a brink of extinction. Prelims perspective में बहुत अच्छे तरीके से इसको याद रख सकते हैं। सैंडफिश नाउ ये एक माइग्रेटरी फ्रेश वाटर फिश है जो क्या साउथ अफ्रीका में पाया जाता है, that could grow over half a metre in length. ये देख पा रहे हो। It helps to clean, keep the river clean and food web भी ये बैलेंस रखता है। And they also acts as an umbrella species जो क्या प्रोटेक्ट करता है इनडायरेक्टली द रिवर इकोसिस्टम। मतलब रिवर के इकोसिस्टम को सैंडफिश के कारण बहुत ज्यादा प्रोटेक्शन भी इनडायरेक्टली मिलता है, इसीलिए इसको अम्ब्रेला स्पीशीज भी कहा जाता है। इसलिए ये न्यूज में भी था और हमें पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट बोला गया Mangarh hillock to be declared as monument of national importance, live mint से लिया गया है। आ, दोस्तों देखो, एक्चुअली गवर्नमेंट मतलब एक्सप्लोर कर रही है दैट ये जो मांगर हिलॉक है ना राजस्थान के बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में, इसको क्यों ना मॉन्यूमेंट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस घोषित किया जाए। पहले तो इसका लोकेशन देख लेते हैं दोस्तों, उसके बाद आप कुछ देख लीजिएगा। देखिए यह है गुजरात, दिख रहा है, और यह है राजस्थान, ये बना रहा है बाउंड्री, देख रहे हो, ये थोड़ा जिगजैग लाइन है यहां पर, है ना। अब इस जिगजैग लाइन के देखना, ये वाला तो आपको ऑलमोस्ट हो गया गुजरात, ठीक है, नीचे महाराष्ट्र स्टार्ट हो जाता है। अब देखो ये वाला बाउंड्री जोन देखो, ये थोड़ा इधर है ना, राजस्थान साइड मांगरक हिल्स है, जहां पर ये वाला जो आपको स्ट्रक्चर दिख रहा है ना, इसको बनाया गया और इसी को मॉन्यूमेंट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस घोषित किया जाने वाला है। नाउ सवाल होता है मॉन्यूमेंट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस कौन घोषित करता है कोई भी place of national importance? Archaeological survey of India. और कुछ कुछ क्राइटेरियाज होती हैं, उसके बेसिस पे ही प्लेस ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस घोषित किया जाता है। जैसे वो जो एरिया हो that should not be less than hundred years of old, it has a special historical, archaeological या फिर आर्टिस्टिक इंटरेस्ट होना चाहिए। They should come under the definition contained under the ancient वाला aspect, right. Monument और archaeological sites and remains act 1958 के द्वारा वो रेगुलेट होना चाहिए। And no objection to declare them as national importance, है ना, कोई ऑब्जेक्शन एज सच नहीं आना चाहिए। और यहां पर भी वही हुआ है, ये जो मांगरक हिलॉक है ना, ये जो कि Gujarat Rajasthan border, that is स्पेसिफिकली अगर आप देख लीजिएगा राजस्थान के बांसवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। इसको हम लोग मांगर धाम भी कहा जाता है ना। इसके बारे में शायद पहले भी हम लोगों ने एक बार डिस्कस भी किया था। एक्चुअली क्या हुआ था ना, 1913 में एक इंसिडेंट हुआ था इन रीजन्स में, और उसको हम लोग मिनी जालियांवाला बाग मैसेकर भी कहते हैं, जहां पर 1930 में ब्रिटिशर्स ने ओपन फायर कर दिया था बहुत सारे ट्राइबल पीपल के ऊपर, जो क्या इस मांगरक हिल लॉक के ऊपर पीसफुली मीटिंग कर रहे थे, राइट। अच्छा, 1913 में ये इंसिडेंट हुआ था, और यहाँ पे जो एक्चुअली आदिवासी कम्युनिटीज जो है, ट्राइबल कम्युनिटीज, वो है Bhils, right. Bhils under the social reformer Govind Guru और पुंजा, उन्होंने रिवॉल्ट किया था अगेंस्ट द ब्रिटिश। अब गोविंद गुरु ने लॉन्च किया था भगत मूवमेंट भी, जिसके तहत गोविंद मतलब गोविंद गुरु जी ने भिल्स लोगों को आस्क किया था, देखो भाई हमें वेजिटेरियन रहना और साथ ही साथ कोई भी टाइप ऑफ इंटॉक्सिकेंट्स को इनहेल करने से हमें बचना भी है, राइट। तो ये सब इंसिडेंट्स थे वो जो कि आपको याद करना पड़ सकता है। Next, state of food security and nutrition in the world 2022 का रिपोर्ट निकाला गया है, राइट। कौन कौन निकाला है? Food and Agriculture Organisation, International Fund for Agriculture Development, UNICEF, United Nations World Food Programme और WHO। इन्होंने जॉइंटली रिलीज किया है यह the state of food security and nutrition in the world 2022। Now ये रिपोर्ट क्या बोलता है? बोलता है that on a global level अगर देख लीजिएगा तो ग्लोबल हंगर इंक्रीज हुआ है। दैट इज बोला जा रहा है वर्ल्ड जो है ना वो मूव कर रहा है further away from its goal to end the hunger. यही तो हमारा है ना SDG goal, sustainable development goal 2 में क्या बोला गया है? पहला वाले में पॉवर्टी के बारे में इरेडिकेट करने के लिए बोला गया, दूसरा वाला हंगर बोला गया है, राइट। तो हंगर वही चीज बोला गया दैट हाँ, वैसे तो हमारा गोल है दैट 2030 तक इसको अचीव करना है, बट दुनिया उल्टा डायरेक्शन में भाग रही है। कहीं ना कहीं दुनिया में हमें फूड इनसिक्योरिटी देखने को मिल रहा है, कहीं ना कहीं हमें दुनिया में मैलन्यूट्रिशन देखने को मिल रहा है in all the forms, right. बोला जा रहा है over 8% will still face hunger in 2030 even if global economic recovery is taken into considerations, right. Gender gap in food security ये बहुत ज्यादा राइज कर रहा है। It has continued to rise in 2021। 31.9% of women जो है ना वर्ल्ड में, they were moderately और severely flood insecure compared to 27.6% of the men. In fact major अगर रीजंस देख लोगे दुनिया भर में जो हो रहा है फूड इनसिक्योरिटी का, कॉन्फ्लिक्ट तो है ही, रशिया यूक्रेन देख ली, देख ही लीजिए आप। सप्लाई चेन डिसरप्शन भी दुनिया में है, क्लाइमेट एक्सट्रीम भी बढ़ रहा है, डिजास्टर्स, इनइक्वालिटीज बढ़ रहा है, slow economic recovery after pandemic, तो ये सब कुछ कुछ रीजंस है। इंडिया के टर्म्स में अगर देख लीजिएगा तो इंडिया एक हाईली अंडर नरिशमेंट रीजन है, जहां पर 16% of the population is under nourished. यही नहीं, और भी मैलन्यूट्रिशन के बहुत सारे ऐसे ट्रेट्स हैं जो क्या इंडिया में देखे जा रहे हैं, जैसे चाइल्ड वेस्टिंग अगर देख लीजिएगा अराउंड 17% है, स्टंटिंग के केसेस अराउंड 31% है। In fact breast feeding practices जो ज्यादा होना चाहिए था वो भी बहुत ज्यादा कम है, यहां पर ऐसा बोला जा रहा है। रिकमेंडेशंस क्या दी गई है? रिकमेंडेशन सबसे पहला जो दिया गया वो तो फोकस है न्यूट्रिशनल फूड में, जहां पर रिपोर्ट सजेस्ट कर रही है that make sure करना पड़ेगा न्यूट्रिशियस फूड में हमें टारगेट करना पड़ेगा, रिड्यूस करना पड़ेगा ट्रेड बैरियर्स, जहां पे government could do more to reduce trade barriers for nutritious food such as fruits, vegetables and pulses. Engage करना पड़ेगा हमें with the government and civil society, जिसके तहत हम लोग रिमूव कर सके unequal powers within agri food systems, right. Next next gender budgeting act के रिलेटेड है दोस्तों। एक्चुअली द प्रिंट में ये न्यूज आया था जिसके तहत बोला गया that development monitoring and evaluation office, that is DMEO, जो कि एक अटैच्ड ऑफिस है नीति आयोग का, उन्होंने पिच किया है दैट जेंडर बजटिंग एक्ट जो है उसको हमें मेन स्ट्रीम में लाना पड़ेगा across all the ministries. Exam utility point of view से जीएस टू के इस टॉपिक से आप आराम से इस टॉपिक को रिलेट कर सकते हैं। और अकॉर्डिंग इस रिपोर्ट जो निकाला गया है उसमें बोला गया दैट देखो जेंडर बजटिंग जो है it is not practised in most of the state, right, और बहुत सारे स्कीम्स में भी इसको इनकॉर्पोरेट नहीं किया जाता है जिसको करना चाहिए। इसीलिए रिकमेंडेशन जो दिया गया है development monitoring and evaluation office of which is an attached office of NITI Aayog, उन्होंने कुछ कुछ रिकमेंडेशन दिया है, जैसे बोला गया है that इंप्रूव कीजिए social acceptance of transgender, that is हमें बोलना, इसमें बोला गया that gender main stream को गवर्नेंस में हमें लाना ही पड़ेगा। और इनफैक्ट ट्रांसजेंडर पर्सन जो है ये एक मेजर कंपोनेंट है इसकी। पहले तो ट्रांसजेंडर्स को लाइए, उसके बाद एलजीबीटी कम्युनिटी को भी धीरे धीरे सब्सिक्वेंटली, माने सबको ही हमें लाना पड़ेगा सोसाइटी में, मेन स्ट्रीम में, राइट। ज्यादा से ज्यादा एलोकेट करना पड़ेगा हमें फंड, मतलब रिपोर्ट ने रिकमेंड किया that ministry of women and child development जो है उसको इंकरेज करना चाहिए वेरियस स्टेट्स गवर्नमेंट्स को दैट वो बजटरी एलोकेशंस को वुमेन और चाइल्ड डेवलपमेंट के ऊपर ज्यादा खर्चा करे। यही नहीं, पॉलिसी ऑन वुमेन के बारे में बात बोली गई है that there is a need to finalise a national policy for women as well in India. Provide करना पड़ेगा gender disaggregated data, that is app, अभी देखो gender disaggregated data properly available नहीं है, राइट, तो उसके आधार पर काफी ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है to measure the true impact of the scheme resulting in poor strategy design, ठीक है, तो ये सब भी हमें चेक करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। Now facts related to gender budgeting in India, क्या क्या है फैक्ट्स भाई? India has a gender budgeting budget component since twenty, 2005-2006, जहां पर schemes have allocating at least 30% of women. Beijing Declaration और प्लेटफॉर्म फॉर एक्शन 1995 जो क्या रिकमेंड करता है जनरल बजट के बारे में। Influence both expenditure and revenue policies, that is India का जनरल, जनरल बजटिंग एफर्ट जो है वो काफी ज्यादा यूनिक है। क्यों? क्योंकि they have Not only influenced expenditure but also influenced revenue policies. But वही है ना, ग्राउंड लेवल में उसका जो इम्पैक्ट है ज्यादा देखने को नहीं मिलता है। जेंडर बजटिंग सेल्स की बात अगर बात करें तो उनको भी मैंडेट दिया गया है इन डिफरेंट मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट। बट इंडिया का रैंक कहीं ना कहीं gender, global gender gap report जो है उसमें काफी ज्यादा पुअर है यहाँ पर, राइट। दिख ही रहा है आउट ऑफ 156 हमारा रैंक 140 है। इनफैक्ट इस साल के बजट में भी India has shifted its focus from women development to women led development, जहां पर बोला जा रहा है over 1.7 lakh crore has been allocated for women centric schemes under the gender budget of 2022-2023, जिसमें इंक्रीमेंट हमें देखने को मिला है पांच साल पिछले साल से 5% एक्स्ट्रा है इस साल के इसमें, right. Next, POCSO applies to Muslim girls who attains puberty. Now Delhi High Court ने रिजेक्ट कर दिया assertion that minor Muslim girl जिसने अटेन कर लिया age of puberty, it will fall under the it would fall out of the ambit of POCSO Act. देखो पॉक्सो एक्ट में क्या बोला गया है दैट भले ही देखो वुमेन्स अगर देखोगे पुबर्टी बहुत समय 11 एज या फिर 12 एज में भी अटेंड कर लेती है, राइट। बट पॉक्सो एक्ट के अंडर बच्चे किसके अंडर डिफाइंड होते हैं? बिलो 18 साल, राइट। अब आ, यहां पे बोला गया था, एक प्ली फाइल किया गया था दैट पॉक्सो अप्लाई नहीं होना चाहिए मुस्लिम गर्ल्स के ऊपर जो जो, जो कि अटेंड कर लेते हैं puberty. But Delhi high court ने ये चीज रिजेक्ट कर दिया गया दैट नहीं भाई, वो मुस्लिम गर्ल हो या हिंदू गर्ल हो या कोई भी गर्ल हो, if she is below 18 years of age तब तो उस पर पॉक्सो जरूर लगेगा, राइट। क्यों? क्योंकि अभी हुआ केस क्या है ना दैट एक मैन जिनका एंगेजमेंट हुआ था एक माइनर गर्ल ऑफ मुस्लिम से, तो उनको ऊपर चार्जेस लगे हैं of raping that girl, right. इसीलिए अब चार्जेस अगर लगेंगे तो क्योंकि 18 साल से कम है तो ऑफकोर्स पॉक्सो एक्ट के अंडर आ जाएंगे वो, ठीक है। सो, जज ने बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया है उनका plea that POCSO is an act for protection of children below 18 years. देख रहे हो, from the age of sexual abuse and exploitation, और act is aimed at secure the children and ensure that they are not abuse. But उस एक्ट के रहते हुए भी अगर उनको अब्यूजल मिले then it is a cause of huge concern. Features अगर बात करें पॉक्सो एक्ट का, उसके अंडर में बाई चांस जैसे अभी केस हुआ, राइट, तो इस केस में बच्चियों का नाम नहीं लिया जाएगा लेकिन कहीं पर भी, राइट, मतलब जो माइनर है ना उन उस विक्टिम का आइडेंटिटी को बिल्कुल कॉन्फिडेंशियलिटी रखी जाएगी, राइट। पीरियोडिक पुलिस वेरिफिकेशन और background check of every employee who might interact with the child, ये भी किया जा रहा है। Right to life and survival of a child, right to compensation of victim, no time limit for reporting abuse, कभी भी रिपोर्ट किया जा सकता है। It is an offence to not report an abuse, right. And gender neutral act है, मतलब बच्चों बच्चियों सबके ऊपर, क्योंकि अभी के जमाने में सिर्फ बच्चियां ही नहीं, बच्चे are also prone to these kind of sexual abuse. Next, large year round ozone hole over tropics.
साइंटिस्ट ने रिवील किया है दैट एक large all season ozone hole हमें देखने को मिला है lower stratosphere in the regions over tropical region. Usually हम लोग देखते हैं दैट ये अंटार्कटिका या फिर पोलर रीजन्स में हमें देखने को मिलता है, राइट। जीएस वन के ज्योग्राफी एटमॉस्फेयर इस टॉपिक से आप इसको आराम से रिलेट कर सकते हैं, है ना। ऑफ कोर्स ये current affairs का तो मेन टॉपिक है ही, है ना। ये एक ऑल सीजन ओजोन होल है which is defined as an area of ozone loss larger than 25% compare to the undisturbed atmosphere. मतलब अनडिस्टर्ब्ड एटमॉस्फेयर के कंपैरेटिव अगर 25% ज्यादा यू नो ओजोन होल हमें देखने को मिल रहा है तब हम उसको ऑल सीजन ओजोन होल बोलते हैं। और साइंटिस्ट ने भी जो अभी ट्रॉपिक्स के ऊपर देखा है ना, वो भी ऑल सीजन ओजोन होल ही देखा है। सिर्फ डेफिनेशन समझना, ठीक है। ओजोन होता क्या है? ओजोन एक हाईली रिएक्टिव गैस कंपोनेंट है जो क्या तीन ओजोन ऑक्सीजन एटम का बना हुआ रहता है। It is both natural as well as man-made product जो क्या अकर करता है अर्थ में under the upper atmosphere that is stratosphere और lower atmosphere that is troposphere region में भी हमें देखने को मिलता है। तो देखो एक तो हुआ ट्रोपोस्फेयर जोन, ठीक है, एक जोन तक, उसके बाद स्ट्रेटोस्फेयर स्टार्ट हो जाता है। अब देखो इसमें भी अगर एटमॉस्फेरिक ओजोन देखोगे ना, ट्रोपोस्फेयर में कम होता है as compare to stratospheric region. Troposphere देखो क्या बोल रहा है, 10% ऑफ एटमॉस्फेरिक ओजोन यहां पे रहता है, जिसका हार्मफुल इंपैक्ट तो होता ही है over human and vegetation, right. और ये भी हम लोग पढ़ेंगे हार्मफुल इंपैक्ट इसका क्या होता है, रुको प्रॉपरली देखेंगे, राइट। बट करंट इश्यूज अगर देख लीजिएगा तो चलो मतलब ओजोन होल जो है हमें अर्बन रूरल रीजन दोनों के ऊपर देखने को मिल रहा है। चलो ये मेन मेन चीज हम लोग देखते हैं, स्टैटिक वाला पार्ट देखते हैं, ठीक है, डायनामिक वाला पार्ट तो बाद में भी देखा जा सकता है। अगर स्ट्रेटोस्फेरिक ओजोन की बात करें, ये मेन ओजोन कंसंट्रेशन देखता है 90% of atmospheric ozone, right. Beneficial role क्या है ये, it acts as primary UV shield. Current issues अगर देख लीजिएगा, long term global downward trends और spring time Antarctica ozone hole each year, ये सब चीजें हमें यहां पर भी देखने को मिलती है। कुछ कुछ अगर इसके इंपैक्ट देख ले तो ह्यूमन हेल्थ में क्या क्या है। ऑफ कोर्स अगर देखो यूवी ओजोन किसको रोकता है, यूवी लाइट्स को। अगर यूवी लाइट्स हमारे स्किन में डायरेक्टली टच कर देते हैं तो हमारा स्किन में काफी ज्यादा डिजीज हो सकता है, स्किन कैंसर भी हो सकता है। अगर यूवी रेज डायरेक्टली क्रॉप्स के ऊपर हिट करे तो उस क्रॉप्स को भी डैमेज कर सकता है, क्योंकि एक्सेसिव वो रेज होते हैं ना, हार्मफुल रेज, समझ रहे हो। यही नहीं, there is a increase incidence of diseases जैसे risk of skin cancer, infectious disease, eye related problems भी हो सकते हैं। यही नहीं, फाइटोप्लैंक्टन्स के ग्रोथ भी जो है ना उसमें भी काफी ज्यादा इंपैक्ट होता है दैट, क्योंकि देखो अगेन अगर फाइटोप्लैंक्टन्स का ग्रोथ इंपैक्ट हुआ तो ये भी तो फूड चेन के पार्ट ही ना है जी, है ना। तो फूड चेन में इसके, इसको खाने वाला प्राणी वो क्या खाएगा, समझ रहे हो। तो ये भी चीजें हैं जो कि हमें समझनी पड़ेगी। कुछ कुछ कन्वेंशन है दुनिया भर में, उनको भी आप जान के रखिए, जैसे Vienna convention, Montreal convention, Kigali agreement. Vienna convention जो है वो पहला इंटरनेशनल कन्वेंशन था जिसका डेडिकेटेड था for the protection of ozone layer, right, जिसके तहत कमिट किया गया था all countries to take measures to protect human health and environment resulting from modifications of ozone layer. वैसे ही मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था। Montreal protocol on substance that depletes ozone layer was designed to reduce the production and consumption of ozone depleting substance in order to reduce their abundance in the atmosphere and thereby protecting the Earth's fragile ozone zone, जिसके कारण बहुत हद तक ओजोन रिकवर भी हमें देखने को मिला था ओवर अंटार्कटिका रीजन। बाद में आया किगाली एग्रीमेंट। किगाली ये अराउंड 197 कंट्रीज इंक्लूडिंग इंडिया, चाइना, यूएसए सबने एग्री किया है इन किगाली, जिसके तहत हम लोग रिड्यूस करेंगे use of hydrofluorocarbons रफली by 85% of their baseline by the year 2045, और इसके तहत अमेंड किया गया था 1987 का मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल भी, ठीक है। ये सब चीजें समझनी चाहिए। नेक्स्ट, पीएम स्वनिधि स्कीम बीच बीच में न्यूज में रहता है। अभी न्यूज में क्यों था? क्योंकि बोला गया दैट स्वनिधि स्कीम के कारण जो है ना बैंक का लोन अराउंड 12 से 13% बढ़ गया है, है ना। अब पीएम स्वनिधि स्कीम है क्या? पीएम स्वनिधि का फुल फॉर्म है prime minister street vendor Atmanirbhar Nidhi, उसी का फुल फॉर्म है पीएम स्वनिधि। नाम से ही पता चल रहा है पीएम स्वनिधि स्ट्रीट वेंडर्स, मतलब स्ट्रीट वेंडर्स के लिए ही कुछ बनाया गया है। जी हाँ, एब्सोल्युटली। इसके तहत बेसिकली पहले फेज में लोन प्रोवाइड किया जाता है स्ट्रीट वेंडर्स को 10,000 रुपया का। अगर वो 10,000 रुपया का लोन को रीपेमेंट कर देती है सरकार को, उसके बाद फिर से उसको लोन दिया जाएगा 20,000 रुपया का। अगर 20,000 रुपया फिर से रीपेमेंट कर देती है वो स्ट्रीट वेंडर, तब उनको फ्री से लोन दिया जाएगा 50,000 रुपया का, ठीक है। और ये one time early repayment of the loan है, एंड, एंड जिसमें इंटरेस्ट सब्सिडी भी सरकार के द्वारा दिया जा रहा है 7% per annum. Scheme incentivises digital transaction. जी हाँ, इसके तहत इंसेंटिवाइज किया जाता है स्ट्रीट वेंडर्स को, बोला जाता है, सिखाया जाता है दैट क्यों ना आप डिजिटल पेमेंट लो लोगों से, आप पैसे मत लो, डिजिटली पेमेंट लो, राइट। तो वो मतलब इसको इंकरेज किया जाता है, क्योंकि देखो डिजिटल पेमेंट अगर लेना स्टार्ट हो गया ना, पता है बहुत हद तक ब्लैक मनी बिल्कुल जीरो हो जाएगा दुनिया भर में, इंडिया में। अब देखो ब्लैक मनी बोला तो जाता है, बट उसको रोकना बहुत ज्यादा मुश्किल, मुश्किल ही नहीं नामुमकिन है जब तक आप कैश का यूटिलाइजेशन कर रहे हो। बट जहां कैश का यूटिलाइजेशन खत्म हुआ वहां, मतलब जहां कैश का यूटिलाइजेशन स्टार्ट हुआ वहां पर ब्लैक मनी स्टार्ट होता है, और जहां कैश का यूटिलाइजेशन आप खत्म करके ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में आ जाते हो तब आप टैक्स की चोरी करना बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा। Next, mobile app to administer the scheme. It will integrate the Udyam Mitra portal of SIDBI for credit management और Paisa portal of Ministry of Housing and Urban Affairs to administer the interest subsidy automatically. चलो ये तो खैर फैक्चुअल बात है। नेक्स्ट, मिशन वत्सालय क्यों न्यूज में था? क्योंकि गवर्नमेंट ने रिलीज किया था कुछ कुछ गाइडलाइंस फॉर मिशन वत्सालय, जिसके तहत आस्क किया गया था स्टेट को दैट देखो भाई आप इस नाम के साथ टैंपर मत करो, अगर नाम के साथ टैंपर करोगे ना तो सेंट्रल फंड और बेनिफिट जो सेंटर के द्वारा आपको मिलता है वो नहीं मिलेगा। क्योंकि बहुत समय स्टेट्स क्या होती है ना that centre का स्कीम का नाम को चेंज करके मॉडिफाई कर देती है खुद अपने नाम, तो ये सबसे क्या होता है ना कंफ्यूजन सेंटर को भी हो जाता है ना जी, है ना। तो यही इसीलिए बोला गया मिशन वत्सालय ये one of the new triads of scheme है अलॉन्ग विथ मिशन शक्ति और पोषण 2.0, जिसका मेन एम है that healthy और हैप्पीली चाइल्डहुड हर एक चिल्ड्रन के लिए इंश्योर करना है under women and child development ministry. It focuses on child protection services and child welfare services. It is essential a renamed version of pre existing scheme जो क्या था चाइल्ड प्रोटेक्शन स्कीम, राइट। अच्छा, ऑब्जेक्टिव इसका है क्या? To secure healthy and happily you know childhood for every child in India. और यही नहीं, to foster sensitive, supportive and synchronised ecosystem, जिससे एक प्रॉपर डेवलपमेंट हो सके हमारे देश में चिल्ड्रन का, राइट। चलो आज के अब एमसीक्यू सेक्शन में आते हैं, जहां पे कल के कुछ कुछ mcqs पूछे गए थे। पहले तो आप उसका आंसर दीजिए। पहला था एमसीक्यू ग्लोबल फिनडेक्स डेटाबेस के रिलेटेड, वर्ल्ड बैंक इसको रिलीज करता है and it surveys how people in economies use formal and informal financial services, जो कि बिल्कुल सही था, दोनों के दोनों बिल्कुल यहाँ पे सही है। C is the correct answer. Next is MiCA किस uh, कि कौन से देश रीजन के द्वारा लाया गया है ये, तो European Union was the correct answer. अच्छे से हम लोगों ने इसको डिस्कस भी किया था। Next, consider the following statement regarding section 69A of the Information Technology Act. The center can issue blocking orders to social media intermediaries under which of the following condition? अच्छा, 69A of Information Technology Act के तहत सेंटर अगर चाहती है तो इशू कर सकती है blocking orders of social media intermediaries under किन किन कंडीशन के under? Friendly relations with foreign state, defence of India, public order. तो कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? 1, 2 and 3 only, all the statement will be correct है, राइट। तो करेक्ट सीक्वेंस जो है वो C B D will be the correct sequence, जिसमें ऑलमोस्ट सभी ने जुबोरा, प्रज्ञज्योति, अब्दुल, कृष्णा मुनि, गार्गी, मो, प्राण, सबने सबने आंसर दिया है। चलो अब आज के आंसर को नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखना, ठीक है। Consider the following statement regarding gender budgeting in India. India has a gender budget component since 2005-2006, wherein schemes have allocation of at least 30% for women. It has a component of women representation in parliament as well, right? तो आपको करेक्ट ऑप्शन नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना है, कौन सा करेक्ट ऑप्शन है, 1 only, 2 only, both 1 and 2, neither 1 not 2. Next, PM Swanidhi scheme is related to which among the following beneficiaries? Widow woman.
Children under 18 years of age, street vendors या फिर एमएसएमईज। नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से लिखिएगा। Now next question, Which one of the following is associated with issues of control and phasing out of use of ozone depleting substance? Bretton Woods Conference, Montreal Protocol, Kyoto Protocol या फिर नगोया प्रोटोकॉल। नीचे कमेंट सेक्शन में आशा करता हूं आप आंसर जरूर लिखिएगा। This was all about the discussion for today's class. We'll be meeting in next session. Till then, bye bye, take care and thank you guys. Thank you for listening to the whole video. Thank you very much.